आज के वीडियो में आप मैं आपके साथ शेर करूंगी कीचन टीप सेंट्रिक्स जो आपके बहुत सारा टाइम तो बचाएंगी वोर बहुत सारा पैसा भी बचाएंगी यहाँ पर आप देख सकती हो जब भी हम इस तरह के सुगर या गूड का लेते हैं तो कभी-कभी हम उसमें आसपास या अंदर चीटिया दिखाई देने लगती है तो इस से बचने के लिए आप क्या कर सकते हो जो भी कंटेनर है उसके नीचे लोंग एड़ कर सकते हो या अंदर एड़ कर सकते हो या बिलकूल नहीं आएगी कि आप एक बार ट्राइ करकर जरूर दखना या फिर आप कंटेनर के ऊपर भी डाल सकते हूं पर इस तरह की कीचन टिप्स और ट्रिक्स जो हो रहती है वो हमारा बहुत सारा काम को आसान बना देती है अब नेक्स चलते हैं दूसरी टिप्स की ओर तो यहां पर देख सकते हूं कबी कबी हम चीजें ले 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 लेते हैं और थोड़ा बहुत बच जाता है तो हम इस तरह से रूबर बेंड से सिक्योर कर देते हैं पर पेकेट्स छोटा रहता है तो रूबर बेंद भी अच्छे से हम लगा नहीं पाती तो आप देख सकते हूं इस तरह का package था और इसमें कोई भी note लगाने की जगह वगेरा कुछ भी नहीं था तो आपको इसको seal pack करने के लिए बस knife को गरम कर लेना है और एक newspaper रखना है वोर उपर से आपको knife को प्रेस करते हुए इस तरह से knife को चला देना है आप चाहो तो सीधा ही कर सकते हो पर क्या रह रखके फिर इस तरह से प्रेस करके रखो तो क्या होगा कि यह air tight भी रहेगा और खराब भी नहीं होगा और चीजें क्या होगी कि एकदम अच्छे से आप organize भी कर सकते हो क्योंकि इस तरह से हमने सिल्पे किया होगा तो एक के उपर एक हम चीजें रख सकते हैं और बहुत सा अब तो चोटे चोटे इस तरह के कंटेनर है वह बच्चे जब खाने पीने की चीजे लेते हैं जैसे की च्विंगम वगेरा हो गया तो इस तरह की क्यूट क्यूट से कंटेनर आ जाते हैं तो यहां पर आप देख सकते हो इसका इस तरह से डगकन है तो यहां पर मैंने सोच या इसका रियूज करते हैं वह उपर से इस तरह का बहुती अच्छा सा मुझे लगा तो यह दो है मेरे पास इस तरह का एक स्प्राइट वाला एक कोका कोला वाला तो इस तरह के छोटी-मोटी चीजें हम पीश कर रख सकते हैं चाहे चीनी हो या चाहे सोल्ट हो इस तरह का निकाल लेंगे और आगे की और से हम कॉट कर लेंगे और फिर इसका यूज हम करेंगे खास दोर पर जो पीजी य वाश्टल वगेरा में रहते हैं उसके लिए बहुत यह टीप्स काम की है तो इस तरह से निकालने के पाद जो भी थोड़ी बहुत हम असाले कर पे रखते है कभी-कभी हम खाना वगेरा बनाते हैं, तो बहुत जादे मसाले तो हमारे पास नहीं रहते हैं, और उसके प्रोपर ओर्गनाइजर भी हम खरिदना नहीं चाहते हैं, क्योंकि वो टेमपररी बेस पर सारा कुछ रहता है, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, इस तरह से वोट आश्टिक मेरा थोड़ा थिक वाला है, तो मेरी जो केप थी वो आ नहीं रही थी, तो आप क्या करो कि इस तरह से उपर जो कभी-कभी बार आपको यूज करना है, तो उपर का पाट इस तरह से खुला रखो, वरना आप क्या करो, उपर की वोट ट्विस्ट करके मोड दो, जिसे कि क्या होगा, कि अच्छे से वो सिक्योर रहेगा, वो जब भी निकालना है, तो इस तरह से खोल दो वो इस चीजों को निकाल लो, तो इस तरह की छोटी-छोटी चीजे एक ही और्गिनाइजर में रखते हैं, तो भी अच्छी लगती है, क्योंकि जादा तर मसाले हम तर तर असा बनता है, तो बस एक पेन ले लेना है, इसमें थोड़ा सा घेड कर देना है, इलाइची एड कर देनी है, मेडियों जो फ्लेम है, उसके उपर आपको देर बाद आपका इलाइची है, वो इस तरह से फूल जाएगी, और फूलने के पाद, आपको फिर ठंडा हो के लिए छोड़ देना है ठंडा होने के पाद आपको मिक्सर जार में थोड़ा सा डालना है सुगर और डाल देनी है इलाइची और फिर इसको पीस लेना है तो एकतम ही फाइन पाउडर बनके निकलेगा जो भी इलाइची के छिलके वगेरा है वह भी अच्छे से पाउडर मे इसीली आप यूज कर सकते हो वरी सिको मैंने जो आगे की जो टिपस में मैंने बताया था छोटू सा वह उर्गेनाइजर इसमें हमें बर दूँगी तो हमने इलाइची तो इसमें पीस दी है तो अब हाह करेंगे इसमें सोल्ट को पीस देंगे तो दो काम हो जाएएंगे हम खड़ा खड़ा रहता है एक साथ मिक्स नहीं हो पाता और दूसरा काम हमारा ये हो जाएगा कि जो ये मिक्सी की जार है उसकी ब्लेड भी शाफ हो जाएगी कभी-कभी क्या रहता है उसकी जो शापने से घट जाती है तो इस तरह से आप कर दो तो आपका जो सोल्ट है वो भी पीस जाता है और साथी साथ आपकी जो ब्लेड है वो पी शार्प हो जाती है आप देख सकते हो और अब चलते है नेक्स टिप्स की और यह से रम एक का मैंने दो बाउल ले लिया था तो यहां पर मैंने एकसपेरिमेंट किया एक में में गरम पानी एड़ किया है दूजे को मैंने माइक्रोवे में डाला था मैंने सोचा कि गरम करेंगे तो वेसे ही स्टिकर निकल जाएगा पर इसको मैंने गरम पानी एड़ कर दिया इसको मैंने ओवन में रख दिया और एक दो मिनिट चलाया फिर भी उसका स्टिकर जैसा निकलना था वैसा निकला नहीं था तो कभी-कभी रहता है ना कि वाइरल हैक्स होते हैं वो भी काम नहीं कर पाते हैं जो प्रैक्टिकल हैक्स रहते हैं जो प्रैक्टिकल टिप्स और टिक्स रहती है वो ही काम में आती है तो यहां पर किया और उसका श्टिकर भी मैंने निकाला है तो इसमें से कौन सी टिप्स आपको अच्छी लगी कौन सी टिप्स आप पहले से यूज करते थे वीडियो थोड़ा सभी यूजपुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ओल में कनवर्ट कर देना बाई बाई थेंक्स पर वाचिंग